नमस्कार, मैं हूं दुष्यंत कुमार और आप देख रहे हैं TV9 Bharatvarsh का यूट्यूब चैनल। एक घर खरीदने के लिए क्या चाहिए? पैसा, सस्ता लोन और सही लोकेशन। लेकिन एक चीज़ है जो इन सब के बीच बहुत ज़रूरी है, वो है सही टाइमिंग। और ये सही टाइमिंग चल रही है, जी हाँ, क्रिकेट की तरह आपको सही टाइमिंग पर सही डिसीजन लेना चाहिए। और ये सही डिसीजन इस वजह से है क्योंकि इस समय बहुत सारे बैंक आपको ऑफर कर रहे हैं सस्ता लोन। सस्ता लोन क्यों? क्योंकि 2004 के बाद ये पहली बार है जब सबसे सस्ता लोन आपको मिल रहा है। तो इस समय आपकी टाइमिंग पूरी होती है क्योंकि सस्ते घर मिल रहे हैं, कोरोना का इफेक्ट है, रियल एस्टेट में मंदी है। दूसरा, आप, आपको सस्ता लोन मिल रहा है जो कि अलग-अलग बैंक है, एसबीआई है, पीएनबी है, यहाँ तक कि प्राइवेट प्लेयर भी इतनी मारामारी है कि सस्ते लोन आपको ऑफर कर रहे हैं। तो दूसरा ये, तीसरा लोकेशन। बहुत सारे शहर ऐसे हैं जहाँ पे इन्वेंट्री है, जहाँ पे आप घर बुक करा सकते हैं और अपने लिए एक अच्छी डील देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर एक एवरेज निकालें तो ज़्यादातर बैंकों का होम लोन 6 से 7% के बीच है। इसमें भी प्रॉपर्टी और क्रेडिट स्कोर के मुताबिक आप अपने लिए एक अच्छी बार्गेनिंग कर सकते हैं, अच्छी डील चुन सकते हैं। कहाँ सबसे सस्ता लोन मिल रहा है? अभी सबसे कम लोन जो आपको ऑफर हो रहा है वो है कोटक महिंद्रा बैंक, जहां आपको 6.65% की दर से लोन मिल रहा है। एसबीआई में 6.70% की दर से लोन मिल रहा है। इसके साथ ही कुछ और बैंक हैं जो आपको दूसरी सुविधाएं भी दे रहे हैं। मसलन एसबीआई ने कहा है कि हम आपसे प्रोसेसिंग फीस भी नहीं लेंगे और हम आपसे डॉक्यूमेंटेशन चार्ज भी नहीं लेंगे। इसके अलावा एक्सिस बैंक में क्या रेट है? 6.75%। एचडीएफसी आपको क्या दे रहा है? 6.80%। आईसीआईसीआई में क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है? 6.80%। बैंक ऑफ बड़ौदा है 6.850%। एलआईसी जो आपको ऑफर कर रहा है वो है 6.90%। यानी कि लोन बहुत सस्ता है, ऊपर से डॉक्यूमेंटेशन चार्ज नहीं है और प्रोसेसिंग फीस नहीं है। ये डील्स आपको बैंक जाकर करनी पड़ेंगी जहां आपको अलग-अलग लोन मिलेंगे। पहली बात, जब आप घर बुक कराने जाएंगे तो आपको सस्ता लोन मिलेगा। सस्ती प्रॉपर्टी कैसे है? क्योंकि इस समय चल रहा है कोरोना और कोरोना का इफेक्ट बहुत ज़्यादा है। नोएडा, बेंगलुरु, दिल्ली, मुंबई, बहुत सारे बड़े-बड़े शहर ऐसे हैं जहां पे इन्वेंट्री खाली पड़ी है। आप बिल्डर के पास जाएं, उसको बताएं, बैंक के पास जाएं और उससे लोन के एक डील करें, तो आपको एक सस्ता घर मिलने की संभावना है, यानी कि टाइमिंग। इसके अलावा एक और बड़ा फायदा है स्टैम्प ड्यूटी का, क्योंकि हाल ही में कई राज्यों ने स्टैम्प ड्यूटी घटा दी है। इससे आपको क्या होगा, जब भी आप रजिस्ट्री के लिए जाएंगे तो आपको वो सस्ती पड़ेगी, यानी कि आपको तीसरा फायदा ये भी मिलेगा। तो अब हम आपको ये बताने वाले हैं कि आपको कैसा लोन लेना है कि डील आपको सस्ती पड़े। दो तरह के लोन आपको मिलेंगे, एक होगा फ्लोटिंग और एक होगा फिक्स। फिक्स में क्या होगा, जो इस समय बैंक आपको लोन ऑफर करेंगे और लोन पर जो ब्याज ऑफर करेंगे वो आपका फिक्स रहेगा। मान लीजिए आपने 20 साल के लिए अपना एक घर लिया, 20 साल आपको ईएमआई देनी है और अभी 6.70% के हिसाब से आप ईएमआई दे रहे हैं, तो आप जब तक ईएमआई देंगे आपका जो ईएमआई है, ईएमआई की कॉस्ट है वो सेम रहेगी और ब्याज दर भी सेम रहेगी। ये होता है फिक्स्ड। अब आप फ्लोटिंग अगर चुनते हैं, फ्लोटिंग में क्या होता है कि जैसे आपने कहा कि भाई मॉनिटरिंग पॉलिसी आएगी, आरबीआई जब समीक्षा करेगी, लोन घटाएगी, लोन पर जो ब्याज है वो घटाएगी या बढ़ाएगी, उस हिसाब से आपकी ईएमआई घटती बढ़ती चली जाएगी। यानी कि मान लो आज 6.70% के हिसाब से आप पे कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो भविष्य में 10 नहीं होगी या भविष्य में वो 5% के हिसाब से नहीं होगी। तभी क्या होता है कि जब मॉनिटरिंग पॉलिसी आती है तो हमें हमेशा एक ही तरह की खबरों पर बात करते हैं कि आपका घर सस्ता हुआ, आपकी ईएमआई सस्ती हुई है या महंगी हुई है। तो इस समय जो चार फैक्टर हमने बताए थे घर सस्ता मिलने के, एक ये कि कोरोना के कारण इन्वेंट्री बहुत ज़्यादा है, लोग खरीदार बहुत कम हैं और आप एक अच्छी डील चुन सकते हैं। दूसरा हमने बताया आपको कि कैसे लोन बहुत सस्ता मिल रहा है, आपको ब्याज दर बहुत अच्छी मिल रही है, आप उससे बार्गेनिंग कर सकते हैं। तीसरा, आपको कई राज्यों ने रजिस्ट्री के रेट घटा दिए हैं तो वहाँ से भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। तो कुल मिलाकर एक अच्छी टाइमिंग जिसकी हम शुरुआत में बात कर रहे थे वो ये है कि आप इस समय अपना घर खरीद सकते हैं, अपने लिए एक आशियाना चुन सकते हैं और एक अच्छी डील ले सकते हैं। रुपए पैसों से जुड़े और वीडियो हमारे इस चैनल पे देखते रहें, हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमें अपना प्यार देते रहें। नमस्ते।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।